Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plants space. आज हम बात करेंगे एक ब्यूटीफुल विंटर Flowering Plant के बारे में, जिस पे ढेर सारे फ्लावर्स तो आते ही हैं, साथ ही इसको कई तरह से grow किया जा सकता है। तो ये जो plant है ये है geranium का, जो कि इसकी पत्तियों से बहुत आसानी से इसकी पहचान हो जाती है। हल्का सा इसमें ब्लैक शेड भी होता है पत्तियों में, और कभी-कभी ये कम भी दिखाई देता है, कभी-कभी किसी-किसी लीव्स में ये ज़्यादा ब्लैक भी होता है। तो अभी इसमें दो कलियां आ रही हैं, यानी दो फ्लावर स्पाइक आ रही हैं और उसमें बहुत सारी कलियां हैं। तो ये जो इसकी पत्तियां होती हैं, कोई भी सीजनल plant है उसकी पत्तियों पर वाटर स्प्रे कर दिया कीजिए, उससे जितनी भी धूल पौधों पर पत्तियों पर होती है तो plant को फोटोसिंथेसिस करने में थोड़ी परेशानी नहीं होती है। और अगर plant भोजन अच्छे से बना पाएगा तो फिर वो अच्छी फ्लावरिंग भी कर पाएगा। तो धीरे-धीरे plant के जो फ्लावर्स थे वो खिलते जा रहे थे और इसमें सीड भी बनने लगते हैं तुरंत ही। तो आप चाहें तो जो सूखे फूल होते रहें उनको बाद में कट करते रहें, क्योंकि अगर स्टार्टिंग से ही plant सीड्स बना देगा तो फिर वो आगे आपको फूल नहीं दे पाएगा। और आपको लगभग इस plant से फरवरी के लास्ट तक और मार्च तक इसके फ्लावर्स मिलते रहेंगे, कभी-कभी अप्रैल तक भी plant फ्लावर्स देता रहता है। लेकिन सीड्स बनाने का जो टाइम हो वो लगभग आप फरवरी के बाद से ही सीड्स बनाना शुरू कीजिए, क्योंकि अगर आप शुरू से ही इसमें सीड्स बनाने लगेंगे तो फिर फ्लावर्स कम आएंगे, तो फिर Flowering Plant लेने का क्या ही फ़ायदा। तो अब धीरे-धीरे इसके बाकी फ्लावर्स भी खिलते जा रहे हैं और इसमें एक ही गुच्छे में देखिए कितने सारे फूल लगे हुए हैं, बहुत सारी कलियां इसमें आती हैं, तो इसीलिए भी मुझे ये plant पसंद है। geranium को कई तरह से grow किया जा सकता है। इसको बीज की हेल्प से यानी सीड की हेल्प से भी grow किया जा सकता है और इसको कटिंग की हेल्प से भी grow किया जा सकता है। कटिंग भी जल्दी जर इसमें रूट्स आ जाती हैं जब हम कटिंग grow करते हैं, और जब हम सीड grow करते हैं तो वो भी लगभग 15 से 20 दिन के अंदर जर्मिनेट हो जाते हैं। अब सीड्स कहाँ से लें, तो ऑनलाइन बहुत सारे विंटर Flowering Plants के सीड्स मिल जाते हैं, वहाँ से आप ले सकते हैं, या आजकल तो नर्सरी में भी अवेलेबल रहते हैं। और अगर सीड से नहीं grow करना चाह रहे हैं शुरुआत में तो नर्सरी से एक plant ले लीजिए, उसी से ही जब सीड्स बन जाए तो नेक्स्ट ईयर के लिए उन्हें सेव कर लीजिए और फिर नेक्स्ट ईयर बहुत सारे पौधे अपने आप फ्री में घर पे आप grow कर सकते हैं। अब देखिए ये सिंगल स्टेम वाला plant होता है और फिर धीरे-धीरे इसमें ब्रांचेस बननी ऊपर आकर शुरू हो जाती हैं। इसी तरह ये घना हो जाता है, इसीलिए कोशिश कीजिए थोड़े बड़े पॉट में लगाएं। ये नर्सरी से ही ऐसा plant आया है इसीलिए थोड़ा छोटे पॉट में है। अगर ये कम से कम 8 इंचेस के पॉट में हो तो ये जो plant है आगे जाकर काफ़ी हेल्दी ब्रांचेज इसमें बन जाती हैं, बहुत सारी ब्रांचेस जिनकी कटिंग्स लेकर आप नए पौधे भी तैयार कर सकते हैं। तो ये बालू मिट्टी में लगा है, लेकिन जब ये plant आया था तो इसमें शायद यूरिया डाला हुआ था, सफ़ेद सफ़ेद इसमें कुछ दिखाई दे रहा था हमें, हमने आपसे शेयर भी किया था, तो इसीलिए हमने तब से इसमें खाद नहीं दिया। अब हम इसमें मिट्टी की गुड़ाई करके थोड़ा गोबर की खाद मिक्स कर देंगे, उसी में ही बहुत अच्छे फ्लावर्स मिल जाते हैं। विंटर Flowering Plants केवल गोबर की खाद से भी बहुत अच्छा रिजल्ट दे देते हैं, या वर्मी कंपोस्ट से भी, या सरसों की खली है उससे भी। ज़रूरी नहीं है इनके लिए आपको केमिकल फर्टिलाइज़र ही चाहिए।
ये Plants हेल्दी रहें तो इसके लिए एक बात का ध्यान रखिए, मिट्टी में ज़्यादा पानी ना हो। दो दिन में एक बार या अपने अकॉर्डिंग मिट्टी में नमी जैसी आपको लगे उसके अनुसार आप पानी दीजिए। फर्टिलाइज़र आप 20 से 25 दिन में मिट्टी की गुड़ाई करके गोबर की खाद, वर्मी कंपोस्ट, सरसों की खली जैसे खाद का आप यूज़ कर सकते हैं। और सूरज की रोशनी कम से कम तीन चार घंटे की ज़रूरी है। अगर कोहरा होता है तो उससे plant पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। ब्राइट लाइट भी मिल जाए तो भी plant अच्छी ग्रोथ कर जाता है। इंडोर नहीं रख सकते हैं, इसको खुली हवा में ही रखिए और बहुत अच्छे से विंटर Flowering Plants ग्रोथ कर जाते हैं। ठंडी हवाओं से इन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। जेरेनियम की अभी तक कोई वीडियो शेयर नहीं की थी तो हमने सोचा इसमें सारी जानकारी आपसे शेयर करते हैं। फिर भी कोई क्वेरी हो तो पूछिएगा। Thank you.